नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Natural Gas MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Natural Gas MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से वो लेवल हैं जो हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है। क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Natural Gas MCX का चार्ट। दोस्तों, कल हमने देखा कि गैप डाउन ओपनिंग के साथ Natural Gas ने अपनी शुरुआत करी थी और उसके बाद उसमें थोड़ी सी हमें रिकवरी देखने को मिली। 211 पॉइंट समथिंग का शायद इसका कुछ हाई लगा था, वहाँ से मार्केट में फिर से एक सेलिंग, थोड़ा सा रिकवरी दिखाने की कोशिश पर सस्टेन नहीं किया मार्केट ऊपर। वहाँ से मार्केट में सेलिंग, नीचे के लेवल 200 पॉइंट समथिंग का कुछ लो लगा, वहाँ से मार्केट में एक स्ट्रेट एक अच्छी से रिकवरी आई जो 207 पॉइंट कुछ को टच किया, वहाँ से फिर सेलिंग और अभी मार्केट एक छोटा सा गैप डाउन ओपनिंग दिखाई है, वहाँ से मार्केट रिकवर करता हुआ हमें नजर आ रहा है, जिसमें करंट प्राइस है 203.70। देखिए, एक चीज़ है कि मार्केट ने पिछले दो ट्रेडिंग सेशन में जिस तरीके का ट्रेंड रखा है उसमें ऊपर मार्केट सस्टेन नहीं किया और मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर हमें नज़र आया, जिसमें लगातार नीचे के लेवल्स ने नीचे के लेवल्स को टच करने की कोशिश की है मार्केट ने, जिसमें उसने उन्नीस रुपए की एक डाउन साइड दिखा दी है अपने last to last trading day से और कल के लो तक। दो सौ उन्नीस रुपये के आसपास का हाई लगा था, दो सौ रुपये के आसपास का इसका लो लग गया, तो ये उन्नीस रुपये की करेक्शन इसमें ऑलरेडी आ चुकी है। करेक्शन काफ़ी अच्छी है, पर क्या ये रिवर्सल का लेवल स्टार्ट हो चुका है? नहीं, अभी नहीं हुआ रिवर्सल का लेवल स्टार्ट, उसमें अभी थोड़ा सा टाइम है। मार्केट को यहाँ पर कुछ अभी फ़िलहाल कुछ ऐसा लग रहा है कि शायद सपोर्ट मिल जाए और आज सिर्फ आज आज के ट्रेडिंग डे की अगर हम बात करें तो कुछ ऐसा नहीं लग रहा कि मेजर अपसाइड या मेजर डाउनसाइड हमें देखने को मिल सकती है। मेजर डाउनसाइड ज़रूर आ सकती है, पर उसके लिए कुछ एक पर्टिकुलर लेवल रहेगा जिसके नीचे मार्केट को सस्टेन करना होगा। तो वही एक चांस है कि इसमें थोड़ी सा एक अच्छे से डाउनसाइड आ जाए, पर उसके चांसेस थोड़े से कम लग रहे हैं, कंसोलिडेशन के थोड़े ज़्यादा लग रहे हैं। आज भी मार्केट कंसोलिडेशन में रह सकता है। तो लेवल्स क्या होंगे कि मार्केट में एक स्ट्रेंथ ला सकते हैं या फिर थोड़ा सा वीक कर सकते हैं, उसके लिए हम ध्यान रखेंगे। इसमें मैं आपको बताता हूँ कि ओवरऑल जो ट्रेंड लग रहा है अभी मार्केट का, थोड़ा सा थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, जिसमें मार्केट की कंफर्मेशन आनी बाकी है, तो थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हमें लग रहा है। तो आप अभी फ़िलहाल मैं आपको यही कहूँगा कि सेलिंग में कैरी ओवर की पोजीशन बिल्कुल आप अवॉइड करें, वो आपके लिए नुकसान की चीज़ हो सकती है। थोड़ा सा अभी और आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम बात करें तो हम यहाँ पर मार्केट में एक गैप अप ओपनिंग, उसके बाद से मार्केट में कंटिन्यूसली अप ट्रेंड, और यहाँ से मार्केट ने 219 का लेवल टच किया।
अब ऊपर के लेवल से मार्केट में जो सेलिंग आई है वो इस तरीके से रही है कि यहाँ तक मार्केट गिरा, गैप डाउन ओपनिंग, फिर मार्केट ने सेलिंग को कंटिन्यू रखा, नीचे के लेवल्स देखने को मिले पर वहाँ से एक रिकवरी अच्छे से आई, 207 या सेवन के ऊपर मार्केट गया, वहाँ से फिर नीचे गैप डाउन ओपनिंग और वापस ये मार्केट में थोड़ी सी रिकवरी की कोशिश लग रही है। और यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा सा सपोर्ट मिलता हुआ भी नज़र आ रहा है, पर इस सपोर्ट का मेंटेन करना मार्केट के लिए वो भी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। ऊपर से अगर मार्केट यहाँ से थोड़ी सी रिकवरी दिखाने की कोशिश करता है तो हम वापस ऊपर इस तरीके के चांसेस देख सकते हैं कि ऊपर के लेवल से फिर से हमें एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो ओवरऑल जो अभी फ़िलहाल के लिए मार्केट में थोड़ी सी इंट्राडे में स्ट्रेंथ ज़रूर रह सकती है, पर फिर से मार्केट नीचे आने की कोशिश करेगा तो उसे अभी हम देखेंगे। तो आ, कोई ट्रेंड को लेकर बिल्कुल ना बैठें कि मार्केट में अभी बाइंग है। बाइंग में मैंने आपको बता रखा था कि कौन सा लेवल है, क्या किस तरीके से क्लोजिंग रहे और किस सिचुएशन में मार्केट में हमें ये समझना चाहिए कि मार्केट में अब ट्रेंड जो है वो ऊपर का है। उस सारे पैरामीटर्स को मार्केट फुल फिल करने में थोड़ा आ, कामयाब नहीं रहा और मार्केट वहाँ से टर्न ले गया। थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। मार्केट ऊपर गया, वहाँ से सेलिंग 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 और यहाँ से बाइंग बाइंग और ऊपर 219, वहाँ से डायरेक्ट करेक्शन और अभी ये कंसोलिडेशन के फेज़ में एंटर कर चुका है। अभी बहुत छोटी छोटी कैंडल्स, Natural Gas का यही एक बिहेवियर है जो सबसे अलग रखता है इसे। पूरे दिन मार्केट दो या तीन रुपए में ट्रेड करता रहेगा और कोई मूवमेंट आपको नज़र नहीं आएगी। धीरे धीरे अपनी जो रेंज है उसे मार्केट बढ़ाता रहता है और एंड होते होते हम देखते हैं कि इवनिंग सेशन के टाइम मार्केट में एकदम से उछाल, एकदम से गिरावट, इस तरीके का ट्रेंड Natural Gas में हमें बहुत बार देखने को मिलता है। तो अभी जिस तरीके का ये आप देख रहे हैं, बहुत ही छोटी छोटी कैंडल्स आपको नज़र आएंगी। तो ये मॉर्निंग सेशन से morning to afternoon session market इस, इसी तरीके से ट्रेड करता है। फिलहाल मार्केट को थोड़ा सा सपोर्ट मिलता हुआ और थोड़ी रिकवरी दिखाने की कोशिश कर रहा है मार्केट। और थोड़ा सा आगे चलते हैं, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें मार्केट में नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, मार्केट में थोड़ी स्ट्रेंथ, वहाँ से वीकनेस, वीकनेस और स्ट्रेंथ, फिर वीकनेस और स्ट्रेंथ, फिर और वीकनेस, फिर मार्केट में स्ट्रेंथ नीचे आया, आ, थोड़ा सा करेक्शन थी ये। यहाँ पर मार्केट ने फिर से सपोर्ट लिया और ऊपर के लेवल 219, वहाँ से करेक्शन कर दिखा के अभी मार्केट करंटली 203.70 पे ट्रेड कर रहा है।
देखिए, कल की एक रेंज की हमने बात करी थी कि ऊपर में 212 से 214 में एक सेलिंग जोन रहेगा। हालांकि 212 भी इसने टच नहीं करा था, उससे पहले ही मार्केट ने एक आ, सेलिंग प्रेशर फेस करना शुरू कर दिया। और नीचे मैंने बताया था 201 से 203 रुपये का एक बाइंग जोन रह सकता है। वहाँ पर मार्केट में बाइंग आ रही थी टू दो सौ एक रुपये जैसे इसने ब्रेक करा, वहाँ से मार्केट ने फिर से शूटअप करा ऊपर की साइड में, जिसमें दो सौ सात रुपये कुछ पैसे का एक हाई लगाया और वहाँ पर मार्केट कंसोलिडेट होके फिर उसने इस तरीके से एक ट्रेड लिया कि मार्केट में नीचे से बाइंग आई है, ऊपर से सेलिंग, कंसोलिडेशन का फेज़ रहा। इसी तरीके से, इसी तरीके का एक सिनेरियो आज हमें बनता हुआ नज़र आ रहा है, पर उसमें भी हम लेवल्स को ज़रूर ध्यान रखेंगे, इग्नोर नहीं करेंगे उन चीज़ों को। अभी ये काफ़ी बड़े टाइम फ्रेम पे मार्केट अपनी कंसोलिडेशन को कंटिन्यू कर रहा है। चार घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें, यहाँ पर हमें इस पूरे टाइम फ्रेम में ये जितना पार्ट है ये सारा कंसोलिडेशन दिखा रहा है, कोई ट्रेंड नहीं है ये, ये सिर्फ कंसोलिडेशन है। तो जब तक इस तरीके का ट्रेंड कंटिन्यू रहता है तब तक मार्केट में कोई डायरेक्शन, किसी तरीके का कोई पर्टिकुलर ट्रेंड वो देखने को हमें हमें नहीं मिलेगा। और ये भी हो सकता है कि Natural Gas में अब जिस तरीके का आगे का ट्रेंड है, बहुत एकदम से एक अपसाइड या डाउनसाइड इसमें हमें देखने को ना मिले, मार्केट इसी रेंज को कंटिन्यू रख सकता है आगे के लिए। देखिए, Natural Gas में हमने इस तरीके का भी ट्रेंड देखा है पिछले, मतलब लास्ट ईयर छः महीने का वो टाइम फ्रेम था, उसमें करीब करीब चालीस रुपए की एक रेंज थी जिसमें मार्केट ट्रेड करता रहा था और बहुत ही छोटी छोटी मूवमेंट्स रही थी उसमें। तो इसी तरीके का ट्रेंड शुरू अगर हो जाता है तो काफ़ी लंबा टाइम है जो कंसोलिडेशन में रह सकता है। फ़िलहाल हम और आगे चलते हैं डेली चार्ट्स की तरफ, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड नज़र आ रहा है। मैं इस ट्रेंड की बात कर रहा हूँ आपसे, कंसोलिडेशन का ये जितना ट्रेंड था इसी रेंज में था, कोई डायरेक्शन नहीं, कोई कुछ नहीं। यहाँ तक जब तक इसने मार्केट ने यहाँ के बाद ब्रेकआउट नहीं दिखा दिया, तो ये हम देख रहे हैं फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, यहाँ तक का तो मार्केट का है ही। उसके बाद मार्केट ने एक ब्रेकआउट दिखाया, फिर करेक्शन, फिर कुछ ट्रेंड बनना शुरू हुआ और अभी हम देख रहे हैं ये कंसोलिडेशन तो है, पर मार्केट इस तरीके से एक कर्व बना रहे हैं बहुत लंबे टाइम फ्रेम पे। इसे अभी कहना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा जब तक मार्केट ऊपर में कुछ लेवल्स पे अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश नहीं करता। फिलहाल हमें यहाँ पर एक सेलिंग अच्छी देखने को मिली है 219 के लेवल से। मार्केट नीचे आया, नीचे में सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अब हम चलते हैं। अब हम उन लेवल्स को डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए आज इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। इसमें सबसे पहला जो प्राइस है वो रहेगा 207.50। इस प्राइस को अगर मार्केट ब्रेक कर देता है, यही प्राइस, इस प्राइस को अगर मार्केट ब्रेक कर देता है तो चांसेस ये रहेंगे कि मार्केट इंट्राडे में कंसोलिडेशन में रह सकता है और फिर इसका जो कल का लो है वो ब्रेक करना मुश्किल हो जाएगा। इस तरीके का एक सिनेरियो बन सकता है। तो 207.50 पहला लेवल है जो हमें ध्यान में रखना है। उसके बाद अगर मार्केट में और स्ट्रेंथ बनती है तो वो प्राइस लेवल काफ़ी ज़्यादा ऊपर है। इसके ये जो प्राइस है ये इस तरीके का है कि जो सेलर्स हैं उन्हें थोड़ा सा डाउट में ले आएगा कि फिर मार्केट में अब मार्केट गिरेगा या नहीं गिरेगा, क्योंकि कंसोलिडेशन में तो एंटर कर चुका होगा, फिर गिरने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। मतलब यहाँ से इसे ब्रेक करने के बाद नीचे ज़रूर आ सकता है, पर इस लाइन पे इसका काफ़ी मेजर सपोर्ट इसे मिल चुका है। ये इस चीज़ की कंफर्मेशन है। मार्केट और थोड़ा सा ऊपर जाता है तो नेक्स्ट जो लेवल है वो है 213.50। यहाँ पर ये इस लेवल को अगर ब्रेक करता है तो मार्केट में एक स्ट्रेंथ बन जाएगी, जिसमें वापस ये लगने लगेगा कि जो, जो मार्केट है वो ऊपर की तरफ जा रहा है और काफ़ी ऊपर के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। और उसके ऊपर सस्टेन करना ही थोड़ा बहुत इस चीज़ का इंडिकेशन आने लग जाएगा कि इसमें एक अप ट्रेंड की शुरुआत हो सकती है। तो 213.50 अगर आप कितना भी शॉर्ट सेलिंग में हो तो यहाँ पर आप निकलने की कोशिश ज़रूर करें, क्योंकि ऊपर के लेवल पे Natural Gas का सस्टेन करना वो एक लंबे अप ट्रेंड की भी एक शुरुआत हो सकती है। आ, तो कोई भी आप रिस्क ना लें, आ, कोशिश ये करें कि वहाँ पर आप एग्जिट कर जाएं 213.50, या तो बिल्कुल एग्जैक्ट इसी लेवल पे एग्जिट करें, या फिर थोड़ा सा मार्केट अगर थोड़ी देर के लिए इसके ऊपर सस्टेन कर जाता है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि 213.70 या 14 तक का एक हाई लगा के फिर मार्केट करेक्ट होना शुरू हो जाए। तो इस प्राइस लेवल पे आपका एग्जिट होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहेगा अगर आप शॉर्ट सेलिंग में हैं तो। अगर आप लॉन्ग पोजीशन लेके बैठे हुए हैं तो आपको बिल्कुल होल्ड करना चाहिए इसके ऊपर और वेट करना चाहिए कि फिर इंट्राडे में मार्केट क्लोजिंग के टाइम 216 के ऊपर अपनी क्लोजिंग दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है। डाउन साइड में मैंने जो लेवल आपको बता रखा है बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है two one ninety seven point five zero. इसके ब्रेक करने पर मार्केट में जितनी भी अपसाइड है उसे कहीं ना कहीं एक ब्रेक तो लगेगा ही लगेगा, साथ ही साथ मार्केट जो है वो एक नीचे में एक डाउन साइड व्यू लेकर अपने आपको कंटिन्यू करना शुरू कर देगा। तो 197.50 वो लेवल है। देखिए यहाँ मैं इस प्राइस लेवल को लेके एक चीज़ ज़रूर बताता हूँ, इसके नीचे मार्केट का यहाँ पर आप पोजीशन तो ले सकते हैं शॉर्ट सेलिंग की, पर उसके नीचे मार्केट का मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप थोड़ा सा कैरी ओवर के व्यू से आप सोच रहे हैं तो ये चीज़ आपके लिए ज़रूरी रहेगी। तो दोस्तों ये था मेरा Natural Gas MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report, और हो सके तो मेरे चैनल को ज्वाइन भी करें। धन्यवाद।